आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चानल साइबोटेक केमपस नवादा आज की सेक्सेल के वीडियो में हम लोग एस्टाटिक सेरियल नंबर लगाना सीखेंगे और फिर यह जानेंगी कि स्टाटिक सेरियल नंबर में क्या प्राबलम है और उसके बाद डायनिमिक स स्किप नहीं किजिएगा वीडियो के लाज तक बने रहे ताकि यह दोनों चीज हम लोगों को समझ में आ जाया असानी से देखें जहां तक स्टाटिक सेरियल नंबर की बात है तो हम लोग पहले सेल में वन हमने लिया और दूसरे सेल में सपोज हमने टू टाइप कर दिया अब इन दोनों सेल्स को आपको सेलेक कर लेना है और उसके बाद फिल हैंडिल से आपको नीचे के तरफ इसको ड्रैग कर लेना है अटोमेटिकली यह सेरियल नंबर आ गया लेकिन मैं इस सेरियल नंबर को एस्टाटिक सेरियल नंबर कर रहा हूं क्यों प्राब्लम क्या है पहले देखिए इसको समझते हैं यह आपका 1 to 7 यह serial number है लेकिन सपोज आपको यह कहा जाता है कि आपको item name पे a to z as any order में data को display करना है आप चले जाते हैं data के data tab के अंदर वहाँ पे आप sort use करते हैं और sort करने के बाद सपोज आप item name पे a to z alphabetical order में records को display करना चाहते हैं आप ऐस तो यह serial number भी आपका इधर उधर हो गया अभी तो problem है तो यह दिक्कत है static serial number के साथ अभी आपको यह कहा जाता है कि आप ऐसा करो filter लगाओ और filter लगाने के बाद यहां से आप quantity wise largest to smallest कर लेते हो देखिए आपका serial number जो है वो इधर उधर हो जाता है ठीक है चलिए मैं control z करके इसे undo कर लेता हूँ अभी यह तो static serial number लगाना बहुत असान का हम है लेकिन dynamic serial number कैसे लगाएंगे देखिए आपको करना क्या है आपको लिखना है cell को सेलेक करने के बाद equals row bracket खोलना है और बंद कर देना है उसके बाद आपको minus करना है उतना row जितना आपने ऊपर छोड़ दिया है जैसे मैंने यहां पर पहले रो में cells data लिखा है और दूसरे रो में मैंने heading लिखा है like static serial number, dynamic serial number, item name, quantity बगर बगर मतलब उपर से मैंने दो रो छोड़ दिया है तो मैं यहां minus two कर दूँगा अगर आप जिस sheet पर खाम कर रहोंगे अगर आप दो से ज्यादा या दो से कम अगर आप आप आपने रोज हो रहा है तो आप उतना minus कर दोगे जितना आपने चोड़ा है interface कर देना है और उसके बाद आपको इस formula को fill handle से नीचे के तरफ drag कर लेना है अभी देखो यह dynamic serial number कैसे है अब हम लोग क्या करते है अगेन हम लोग sort करते है या filter भी कर सकते है अभी हम लोग item नहीं पर नहीं अगर हम लोग अभी quantity पे quantities पे जो है largest to smallest हम लोग इसको sort करते है तो देखिए आपका यह जो serial number है यह उपर नीचे हो गया लेकिन आपका यह जो dynamic serial number है यह re-adjust हो गया मतलब अगर आपने sort किया अपने record को किसी भी column के value पर either in the ascending order या तो बढ़ते वेकरम में या और in the descending order या तो घरते वेकरम में तो कोई problem नहीं अगर आप filter भी apply करते हो आप यहां से filter apply कर लेते हो और उसके बाद भी आप अगर चाहो तो यह काम आप कर सकते हो देखो आपने तो आपका यह जो static serial number है वो rearrange नहीं होता है जबकि आपका जो dynamic serial number है वो rearrange हो जाता है ठीक है तो यह उमीद करता हूं कि अब इस video को देखने के बाद आप लोग भी यह फर्क समझ चुके होंगे कि static serial number जिसको आज तक आप लोग शायद use भी कर रहे होंगे उसमें और dynamic serial number में क जिन लोगों नभी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है प्लीज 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 चैनल को सबस्क्राइब करते हैं बिल बटन को हिट करते हैं ताकि जो भी मैं update दू वह आप लोगों तक समय पर पहुंचे वीडियो के अन तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत ब